कबरदा के लिए रवाना होने से पहले मुख्यमंद्री भूपिश बगिल से मीडिया ने सवाल पूछे कॉंग्रिस का राश्य अधक्ष कौन बनेगा इस पर सीम बगिल ने कहा कि शाम तक इंतिजार करना पड़ेगा वहीं आपको बताने कि इस पर सीम बगिल ने कहा कि शाम तक इंतिजार करना पड़ेगा वहीं शाम तक क्लियर हो जाएगा वहीं बीजेपी पर तंश कस्ते हुए सीम बगिल ने कहा कि भारती जंदापाटी में पता ही नहीं चला कि उनके राश्य अधक्ष दोबारा बन गए है वहीं कॉंग्रेस की भारत जोड़ यात्रा पर सीम बगिल ने कहा कि बीजेपी और उससे जुड़े संग्टेम राहूल गांधी की पद्यात्रा को मिल रही लोग क्रियेता को बाधित करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं कुछने होगी और उसके बाते को मैदान में बसते हैं वह देखनी की बात होगी भारती जनता पांटे में पता ही नहीं चला कि उसके राष्टे अधर्ष कब दुवारा बन गए